नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. सूर्य ग्रहण के बाद एक छोटा सा प्रयोग अगर आप करें तो आपके जीवन के हर कष्ट ही मिट जाएंगे। और इस बार सोमवती अमावस्या की रात सूर्य ग्रहण है। भले ही भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन इसका प्रभाव पूरी दुनिया पर रहेगा, सभी राशियों पर पड़ेगा। तो इस सूर्य ग्रहण के समय ऐसा क्या करें कि आपका व्यापार भी अच्छा चले, धन की स्थिति भी बेहतर हो जाए और जीवन की परेशानी भी समाप्त हो जाए। देखिए, अगर चूंकि सूर्य पर ग्रहण लग रहा है, यानी सूर्यदेव को थोड़ा कष्ट है और सूर्यदेव जो सभी ग्रहों को कंट्रोल करते हैं, अब ऐसे में उनकी कृपा पाने के लिए, जीवन में स्थिरता आने के लिए, अच्छा स्वास्थ्य पाने के लिए सूर्य ग्रहण के बाद चूंकि ठंड का मौसम है तो गर्म कपड़े एक ही सही पर किसी गरीब को अपने हाथों से जरूर दीजिए। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा पूरे साल, क्योंकि सूर्य ग्रहण के बाद जो दान आप करते हैं उसका कई गुना फल आपको मिलता है। और शास्त्र की माने तो सूर्य ग्रहण के दौरान किया गया दान सूर्य ही नहीं बल्कि राहु केतु शनि के गलत प्रभावों को भी सही कर सकता है। तो ये दान आप जरूर करें। इस बार का सूर्य ग्रहण चूंकि जो 14 दिसंबर 2020 को लगेगा वो रात सात बजकर तीन मिनट पर लगेगा और बारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। लगभग पाँच घंटे का ये ग्रहण है और ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। लेकिन चूंकि आज हमारा टॉपिक है सिक्के की, तो अगर आपको लगता है आपका व्यापार नहीं चल रहा, धन टिक नहीं रहा, जीवन में परेशानी बहुत है, तब सूर्य ग्रहण के समय एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। क्या करेंगे, एक रुपया का एक सिक्का ले लें, एक कॉइन, कोई भी कॉइन ले सकते हैं आप, एक कॉइन ले लें। अब इसको गंगा जल से शुद्ध करके आप अपने पूजा स्थान पर रख दें। भगवान का स्मरण करके आप भगवान सूर्य को प्रणाम करें, गायत्री मंत्र पढ़ सकते हैं सत्ताईस बार और इस सिक्के को रखिए। जब ग्रहण समाप्त हो जाए, स्नान वगैरह करके, यानी अगले दिन इस सिक्का को उठाएं। अब इस सिक्के पर थोड़ा सा गंगा जल छिड़कें। फिर अगर आपके घर में गंगा जल नहीं है तो तांबे के बर्तन में पानी रखकर डालें। ये भी तांबा का बर्तन का पानी गंगा जल के समान के पवित्र होता है। अगर वो भी नहीं है तो जल में तुलसी के पत्ते डालकर इस पानी को यूज करें तो ये भी गंगा जल के समान फल, फल देता है। तो इसके बाद इस सिक्के को लाल कपड़े में लपेटकर आप अपने घर के जहाँ धन रखते हैं वहाँ रख दें। जो भी रुकावटें हैं वो समाप्त होगी, धन आएगा और आपको दोबारा फिर कभी परेशानी महसूस नहीं होगी। दिल से कीजिए ये उपाय। वैसे तो इस बार का ग्रहण भले ही भारत में दिखाई नहीं दे, लेकिन एक सिक्का का उपाय और भी आप कर सकते हैं, जिसके बारे में हम आगे आपको जानकारी देंगे। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।